पाकिस्तान आर्मी चीफ आसिम मुनीर और अरब मिले हैं और दो एटम बम इनको बेचे गए हैं।
तो दुनिया की सुपर पावर को उन्होंने जो है वो धमकी दे डाली है।
ईरानी फॉरेन मिनिस्टर ने कहा है कि बहुत बड़ा धमाका करेंगे।
दस दुश्मन मार के मरूंगा इंशाअल्लाह।
जय हिंद दोस्तों, मेरे चैनल Modi Days में आपका स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। तो दोस्तों, PakistaniMedia आज एक खबर दे रहा है कि उनके पास एक खबर आई है कि पाकिस्तान के जो आर्मी चीफ है आसिम मुनीर, उन्होंने अरब देश के किसी बंदे को 3.5 बिलियन डॉलर में दो एटॉमिक बम बेच दिए हैं और ईरान ने ये धमकी लगाई है कि अगर israel ने gaza पे अपनी आर्मी घुसाई तो ईरान कुछ बहुत ही बड़ा धमाका करेगा। तो अब अमेरिका को या दुनिया को ये डर है कि पाकिस्तान ने इस पैलेस्टाइन hamas के चक्कर में किसी अरब देश को एटॉमिक हथियार उन्होंने कहीं बेच तो नहीं दिया हो पैसों के लिए। तो pak media आज इसके बारे में बातचीत कर रहा है। दोस्तों, ये वीडियो बहुत ही मज़ेदार है, तो इसे आप पूरा जरूर देखिएगा। तो चलिए और इंतजार न करके वीडियो देखते हैं।
जैसा मैंने आपको कहा कि ये जो मल्टी फ्रंट हम वॉर की बात करें तो फ्रंट्स तो खुलते चले जा रहे हैं अब। तो जो इराक है उसने ये कहा है कि अमेरिका को कि इसमें इंटरफेयर ना करो तुम, क्योंकि अगर तुम ऐसा करोगे तो हम ये हेजिटेट नहीं करेंगे कि हम वाशिंगटन को निशाना बना सकते हैं। और ये जो वार्निंग है ये उस वक्त सामने आई है कि जब जो वॉरशिप है अमेरिका का वो अब करीब पहुंच चुका है israel के, और जैसे जैसे वो करीब पहुंच रहा है वैसे वैसे कंट्रीज़ अपना स्टैंड देते हुए नजर आ रहे हैं। इराक ने कहा है कि अब हम ये वार्न कर रहे हैं कि आप लोग जो हैं वो दूर रहें इस जंग से, और जो ये जो कॉन्फ्लिक्ट है ये israel और पैलेस्टीन कॉन्फ्लिक्ट है। इसमें ये कहा गया इराकी जो पॉलिटिशियन हादी अल अमीरी हैं उन्होंने ये थ्रेट किया है कि आ, हम टारगेट करेंगे। अब देखिए ये उसी तरह की धमकी है कि जिस तरह वो ये कह रहे हैं कि हम नौ ग्यारह करेंगे, नाइन इलेवन करेंगे, और उन्होंने बाकायदा तौर पर ये कहा है कि अगर ये किया गया तो हम इसको जो है वो नहीं छोड़ेंगे जो भी इसमें शामिल होगा। तो दुनिया की सुपर पावर को उन्होंने जो है वो धमकी दे डाली है।
बोलना चाहूंगा, ईरान के जो फॉरेन मिनिस्टर हैं उन्होंने कतर में hamas के लोगों से वो मिले हैं। ईरानी फॉरेन मिनिस्टर ने कहा है कि अगर israel ने अंदर ग्राउंड ऑपरेशन शुरू किया तो हम एक बहुत बड़ा धमाका करेंगे। हम उसको कॉन्सिक्वेंसेस के बारे में उन्होंने यूनाइटेड नेशंस के जरिए मैसेज भेजने की कोशिश की है कि ग्राउंड ऑपरेशन ना किया जाए।
फौज को चाहिए फौज साथ दे हमारा, फौज अवाम तो सब खड़ी है, अवाम आवाज भी उठा रही है, अवाम तो खड़ी है, फौज साथ नहीं दे रही।
फौज को छोड़ें, फौज साथ ना दे, ये हमारे मुसलमान इकट्ठे हुए, फौज बाद में है, फौज दे या ना दे हमारी अवाम इकट्ठी हो, अवाम इकट्ठी हो के जाए। हाँ जी।
लीड तो होना, कोई हौसला अफजाई करने वाला तो होना।
लेकिन ये है कि इलीगल जोन्स है, मतलब हम वैसे तो डैंकी लगा के कभी कहीं चले जाते हैं, कभी कहीं चले जाते हैं। इधर हम कहते हैं कोई हमें लीड करेगा तो फिर जाएंगे।
नहीं, जो मुजाहिद है, जो मुजाहिद जिस पर आज जिस पर जज्बा है ना वो जा रहा है।
आप जिसने जाना है वो जाए।
हमारे पास हथियार ही नहीं है, हमारे पास हथियार ही नहीं है, कोई है ही नहीं, कोई हमें दे ना।
हाँ, तो आप में जज्बा नहीं है। ठीक है,
इंशाल्लाह कोई हथियार देगा, कलेक्शन कोप दे, दस दस दुश्मन मारूंगा तो फिर मरूंगा इंशाल्लाह, दस दुश्मन मार के मरूंगा इंशाल्लाह।
हाँ, कितने? ठीक है, लेकिन पीस की बात नहीं आपको लगता कि हम करेंगे तो ज्यादा अच्छा मैसेज जाएगा?
पीस पीस लाजमी है, जो बात है वो टेबल पे होनी चाहिए, लेकिन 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 जो हालात फ़लस्तीन पे हो रहे हैं, गुजर रहे हैं, कई सालों से हो रहे हैं, वो नज़र नहीं आया, वो क्यों नहीं ख़त्म हो रहे?
ठीक है, ये देखें ना, ये बात समझ में आती। ठीक हो गया।
कि खबर ये है कि पाकिस्तान के आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने, ये क्रेडिबल सोर्स है कि 23 अगस्त को पाकिस्तान आर्मी चीफ आसिम मुनीर और अरबियन गल्फ का एक अरब अमीर लीडर मिले हैं और 3.5 बिलियन डॉलर में दो एटम बम इनको बेचे गए हैं। ये मतलब ज़ाहिर कंफर्म नहीं हो रही, लेकिन ये खबर है। अब आप ये सोचें कि ये दो एटम बम अगर किसी टेररिस्ट ग्रुप ने लिए हैं, कि पैसों की तो इनके पास कमी है नहीं, उसामा बिन लादेन जैसे कई ऐसे अरब सरफिरे हैं आज भी जो एंटी वेस्ट और वही यहूद और हुनूद वाली पॉलिसी को जहन में रख के चल रहे हैं, और अगर इन्होंने ये बम खरीद लिए, और आपको याद होगा कि लास्ट वीक डेरा गाजी खान में अचानक एक बहुत बड़ा धमाका हुआ था न्यूक्लियर प्लांट पे, पाकिस्तान ने उसको दबा दिया था, लेकिन आई विटनेसेस मौजूद हैं कि जब वो धमाका हुआ था तो पूरा डेरा गाजी खान उसकी तरफ जा रहा था, और पूरे डेरा गाजी खान में आर्मी ने मस्जिदों से ऐलान करा दिए थे कि उस एरिया को खाली कर दो। तो ये ट्रांसफ़र ऑफ बॉम्ब इस पूरे डॉट टू डॉट आप मिलाएंगे ना तो कड़ियाँ तो कुछ कुछ पक रहा है। और पाकिस्तान से आप इसी टाइप की हरामीपन की एक्सपेक्टेशन रख सकते हैं। तो अगर दो एटम बम पाकिस्तान ने 3.5 बिलियन डॉलर में बेच दिए हैं और वो एटम बम अगर कहीं इसराइल विजराइल पे मारता है तो तो डेफिनेटली आपको पता है कि इसराइल के पास भी 200 एटम बम है। फिर इसराइल ने कहाँ कहाँ मारना है, और अगर ये इसराइल के अगर ये एटम बम कहीं फटता है ना तो पूरे वेस्ट की और इसराइल की पाकिस्तान के ऊपर होगी, पूरा इनकी तोपों का रुख पाकिस्तान की तरफ होगा। ऐसे में फिर भारत को कहीं ना कहीं तो इन्वॉल्व होना पड़ेगा कि पीओके गिलगित बल्तिस्तान भी लेना है, पाकिस्तान के पंजाब को भी सबक सिखाना है कि कश्मीर में खालिस्तान नाम पे क्या क्या पाकिस्तान का पंजाब साजिशें करता है। ऐसे में फिर वेस्ट जब देखेगा कि पाकिस्तान ने एटम बम बेच दिए तो फिर वेस्ट के लिए पाकिस्तान ख़त्म करने के अलावा कोई चारा नहीं बचेगा। भारत को बड़े सावधानी से किसी इंटरनेशनल मसले में उलझे बगैर अपने मसले हल करने हैं। और अगर पाकिस्तान ने वाकई एटम बम बेचा है तो फिर भारत को पाकिस्तान के मामले में पड़ना ही नहीं, फिर वेस्ट खुद निपट लेगा पाकिस्तान से और भारत को बैठे बिठाए चीज़ें मिल जाएंगी।
चलिए दोस्तों इस वीडियो पे बात करते हैं। तो मुझे नहीं लगता कि ये खबर सच्ची है। ऐसा नहीं कि पाकिस्तान ऐसी कोई हरकत नहीं कर सकता या पैसों के लिए अपने एटॉमिक हथियारों को बेच नहीं सकता। पाकिस्तान ऐसा ज़रूर कर सकता है, पर अमेरिका को पता ना चले ऐसा हो नहीं सकता। पाकिस्तान ने पहले भी नॉर्थ कोरिया को अपने एटॉमिक हथियार बेचने की कोशिश की थी, पर अमेरिका को पता चल गया था और अमेरिका ने पाकिस्तान को धमकी लगाई थी कि अगली बार उन्होंने अगर ऐसा कुछ किया तो इसका नतीजा बहुत ही अच्छा नहीं होगा। तो मुझे नहीं लगता कि अमेरिका से छुपा के पाकिस्तान अपने एटॉमिक हथियार बेच सकता है और अमेरिका की नज़र पाकिस्तान पे रहती है नॉर्थ कोरिया के हरकत के बाद। तो मुझे नहीं लगता कि पाकिस्तान अमेरिका से छुपा के अपने एटॉमिक हथियार बेच पाएगा। तो मुझे नहीं लगता कि इस खबर में कोई भी सच्चाई है। और आखिर में मैं ये कहूँगा कि ईरान ने जो धमकी लगाई है कि अगर इसराइल गाजा में घुसा तो हम कोई बड़ा धमाका करेंगे, तो ईरान ऐसी धमकी पहले भी लगा चुका है और उसके बाद उसने कुछ नहीं किया। तो ईरान ऐसी धमकी लगाता रहता है। तो चलिए देखते हैं कि फ्यूचर में क्या होता है। दोस्तों ये वीडियो देखने के लिए बहुत अच्छा किया और हमारे चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you very much.